हेलो स्टुडेंट्स, मैं हूँ आपके साथ नसीम, आज हम क्लास 10 के चैप्टर नॉम्बर 2 पॉलनोमिल को डिसकस करने जाने हैं तो स्टुडेंट्स ज्यान देंगे, सबसे पहला हमारे पास स्टुडेंट्स तो what is डिगरी, तो डिगरी मीन्स पावरी होती है, लेकिन डिगरी के एक अलक्ट्रम है, तो हम उसको ज्यान देंगे, तो डिगरी की डेफिनिशन होती है, the highest power of the polynomial, जो highest power होती है, पॉलनोमिल की, उसे हम क्या कहते हैं, score degree, हम उसे degree कहते हैं, example कर समझेंगे, example है हमारे पास 2x की q, प्लस में 2x square, प्लस में 7x, प्लस में 9, तो स्टुडेंट्स ज्यान देंगे, इसके अंदर power 2 भी है, 3 भी है, and also 1 भी है, तो तीन powers है, तो हम उनमें से degree की इसको कहेंगे, तो इस पॉलनोमि हमारे पास 3 है, तो that is means, इसके degree कितनी है, 3 है, for example, एक और ले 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 लेते हैं, 2x square, प्लस में 7x, प्लस में 9, तो स्टुडेंट्स ज्यान देंगे, कि इसकी power 1 है, 7x की, लेकिन 2x square, इसकी power 2 है, तो 2 power है 2 and 1, तो हम इसमें से degree किसको लेंगे, स्टुडेंट्स, ठीक है, तो जो हमारी highest power है, highest power हमारी कितनी है, 2, तो means, इसकी degree कितनी होई हमारे पास, 2 students, ठीक है, तो next topic है हमारे पास, NCRT के अंदर topics है, तो linear polynomial, ठीक है, students, तो polynomial को ठीक है, दो तरीके से divide करा गया है, एक, in the base of term, base of power, तो हम chapter number 2 के अंदर, base on power की term हम polynomial को define करेंगे, और explain करेंगे, और classify कर हमारे पास, जो base on power पे, categories जो है, वो है, linear polynomial, ठीक है, linear polynomials, वो polynomials होते है, जिनकी degree कितनी होती, students, 1 होती है, खहने का मतलब यह है, जिनकी highest power, 1 होती है, उसे linear polynomial कहा जाता है, तो ध्यान देनी students, जैसे कि 2x plus में 7, तो इसकी power है, highest, वो students कितनी है, 1 है, it means, इसकी degree 1 है, it means, यह एक linear polynomial है, it is a linear polynomial, यह एक linear polynomial है, students, ठीक है, linear polynomial क्यों है, students, अगर कोई भी आपको पूछे, because, क्योंकि इसकी जो highest degree है, वो 1 है, किसी भी polynomial की, अगर सबसे highest power यह highest degree, 1 होगी, तो वो एक linear polynomial होता है, इसी प्रकासे, quadratic polynomial की बात करेंगे, तो quadratic polynomial के अंदर, जिसकी degree 2 होती है, हाइस्ट जो power होगी, वो 2 होगी, उसे हम quadratic polynomial कहते हैं, जैसे कि 2x square प्लस में, 7x प्लस में ना ही, यहां पर students, आप देखेंगे, यह 7x की, 7x की जो power है, 1 है, और इसकी 2 है, लेकिन highest जो power है, वो students 2 है, इसकी, it means, इसकी degree कितनी होई, students 2 ही, it means, it is a quadratic polynomial, यह एक quadratic polynomial होता हुए है, यह एक quadratic polynomial है, because, क्योंकि इसकी degree जो है, वो students 1 है, ठीक है, students, यह basic properties है, आपको जानना बहुत जरूरी है, इसलिए यह बताया जा रहा है, उसके बाद students cubic polynomial है, cubic means, जिसकी degree कितनी होगी, students 1 होगी, जहां आप सभी जानते हैं, math से आप पढ़ रहे होगे, cube square, to cube means power 1, तो students ज्यान देंगे, cubic polynomial, वो polynomial होते हैं, जिनकी degree, basically, कितनी होती है, 3 होगी, और इसके highest power, 3 होगी, तो इसकी degree 3 होगी, तो इसकी degree 3 है, तो इसकी degree 3 है, तो इसकी degree 3 है, तो इसकी एक cubic polynomial होगी, students, next topic, students, हम इस chapter के अंदर, यह तो properties थी, कुछ लेकिए, लेकिए, के अंदर, basically, बात क्या करेंगे, कि इन topics को बारे में discussion करेंगे, वो topics हमारे पास आगे हैं, तो अगला topic हमारे पास, in this chapter, इस chapter के अंदर, we will discuss, हम discuss करेंगे, mostly quadratic polynomial, कि इसका कहने का मत्तब यह है, कि हमने linear polynomial, quadratic polynomial, cubic polynomial को discuss करा, लेकिन इस chapter के अंदर, हम only and only, mostly, ज्यादा था 90% हम किस polynomial को discuss करेंगे, हम quadratic polynomial को discuss करेंगे, और students, मैं आपको बता दूँ, ये chapter जो है, वो 80% similar है, बिल्कुल किसकी 4 chapter quadratic equation में, तो आपको अगर ये chapter सही से आजाता है, तो आप समझे लिए, 60, 70, 80% आपने वो quadratic equation chapter confirm कर लिया है, अपने लिए, तो students, ध्यान देंगे, यहाँ पे, in this chapter, we will discuss mostly quadratic polynomial, हम इस chapter के अंदर, जादा तर quadratic polynomial को discuss करेंगे, तो तो journal form होती है, quadratic polynomial की, ठीक है, students, the journal form of a quadratic polynomial is to ax square, ax square, plus में bx, plus में c, ठीक है, students, ax square, plus में bx, plus में c, ठीक है, हमारी ये का journal form है, और students, याद रखेंगे, यहाँ पे x है, क्योंकि variable x है, लेकिन आपके पास y variable भी हो सकता है, तो ay square, plus में b y, plus में c, हो सकता है, ठीक है, students, general भी हो सकता है, e b हो सकता है, f भी हो सकता है, variable कुछ भी हो सकते है, तो इसे लिए, लेकिन यहाँ पे हमारे पास x हमने लिए variable, तो ax square, plus में bx, plus में c, हमारे पास ये journal form है, तो students, ax square, plus में bx, plus में c, ठीक है, ये हमारे पास journal form है अब एक बात याद रहना है students इसके डिग्री सबसे ज़्यादा भी हमने पढ़ा था quarter इसकी होती है वह 2 होती है it means इसकी डिग्री किपनी यह two है it has two zeroes इसके दो zeroes आप zeroes कह सकते है solution कह सकते है roots कह सकते है तीनो का मतलब एक ही होता है बिसिकली ठीक है लेकि हम zeros ट्रम लेंगे या root ट्रम लेंगे क्योंकि NCRT के अंदर zeros और roots की ज्यादा बात करेंगे तो सिर्फ zeros और roots towards को हम use करेंगे because क्यों इसके zeros और solution और roots होंगे because it's a degree is 2 क्योंकि इसकी degree 2 है students अगर degree 2 हुई means solution या roots या zeros 2 होंगे अगर degree 3 हुई तो आप सभी जान लें जितनी degree होती है उतने उसके solution roots और zeros होते हैं अगर 2 हुई तो 2 उसके zeros होंगे अगर 3 डिग्री हुई तो 3 zeros होंगे अगर 4 डिग्री हुई तो 4 zeros होंगे यह हम आगे चप्टरे में पढ़ेंगे तो students अभी हमने बता है कि quadratic polynomial के two zeros होंगे तो हम आगे चलते हैं उसके बारे में जानते हैं AX स्पार अगर BX में सी इसा quadratic polynomial यह quadratic polynomial है, journal form है, हम इसके zeros को मानते पर चलेंगे, zeros term reuse कर लो, solution term use कर लो, roots term use कर लो, कुछ भी कर सकते हैं तीनों को means basically same है, तो first हमने zeros को alpha मान लिया, students x की value आएगी, क्यों इसके अदर variable x है, तो इसका मतलब x की value निकलेगी, ठीक इसके zeros, तो first को हमने alpha मान लिया, और second zeros को हमने beta मान लिया, students, ठीक है, तो मैंने भी बताया था, इसके zeros दो होंगे, तो पहले को हमने alpha मान लिया, alpha mean, ऐसा नहीं है कि alpha, आप जब quadratic polynomial को solve करेंगे, तो दो value निकले के आएगी, students, उस पहली value का alpha मान के चलेंगे, दूसरी value का आप क्या मान के चलेंगे, ठीक है, बीटा मान के चलेंगे, तो students ध्यान देंगे, first value is alpha, and second value जो होगी, इस quadratic polynomial की zero, वो हमारा पीटा होगा, students, ठीक है आगे, उसके बाद, the degree of a polynomial cannot be negative decimal, under root, fraction, etc. आप याद रखे, students, कभी भी quadratic polynomial के, किसी भी quadratic, किसी भी polynomial के degrees, जो power होगी, highest, या कोई सी भी power, आप याद रखना, ना तो वो कभी under root में होगी, ना तो negative होगी, ना decimal में होगी, ना ही fraction में होगी, अगर ऐसा है, तो students, वो polynomial नहीं होग for example, यहाँ पर 2x minus x square, plus में 7x, plus में 9, students, ज्यान देंगे, इसकी power जो है, वो minus में, it means यह polynomial नहीं हो, students, टिकर students, friends, अब next topic हमारे पास है, 2.1 exercise के अंदर, find the zeros, आपके पास कुछ graphs होंगे, आप उन graphs को देखके, zeros को बताएंगे, कि zeros इस graph के कितने हैं, basically वो graph हमारा एक polynomial का होता ह तो 2.1 exercise के अंदर, question number first में, हम यहीं सीखेंगे, कि हम zeros कैसे find करेंगे, with the help of graph, graph की help से, so students, ज्यान देंगे, question number first है हमारे पास, y equal to px, where px is the polynomial, px तो है, मारे पास यह students क्या है, एक polynomial है, और उस polynomials के, हमारे पास कुछ graphs है, तो उन graphs को देखते हुए, हमें क्या बताना है, ठी ठीक है, line होगी, graph के अंदर, ठीक है, अंदर, और वो line, y axis में, जहां cut करेगी, हम उस value को नहीं मालेंगे, जहां पर, जितनी बार भी, x axis में cut करेगी, हम उस value को मालते हुए, चलेंगे, तो ध्यान दीजे, friend, अब example की तरफ, students, देखेंगे, line जो हमारे पास, यह px की है, ठ इस ग्राफ का, zeros, zero है, मतब कोई भी solution, zeros, roots, नहीं, zero, next topic, students, अब आप देखेंगे, यह जो line है, px की, यह हमारे पास, px की line है, यह x axis पे, three times, cut कर रही है, तीन बार, cut कर रही है, students, first, second, third, it means, इसके zeros, three है, इसके zeros, जो होंगे, वो तीन है, ठीके, students, because, क्योंकि, x axis पर, ती पर, जितनी बार, cut कर रही है, y axis पर, jitनी बार, cut कर रही है, हम नहीं मालेंगे, x axis पर, चाए हो negative, पर हो, चाए हो positive, पर हो, जितनी बार, cut करी है, हम उसको zeros, zero, बानते है, students, next, पर जाते है, ठीके, यह,मारे पास, graph number three है, students, यह graph number four है, तो, third graph पर जाएंगे, हमारे पास, लेकिन हम Y-axis को भी मान जेंगे, तो X-axis को मानेंगे, तो X-axis भाई ये single time cut कर दी, इसके zeros कितने हैं, students, only one. Next topic, students, basically, आप तो समझ में आ लिया होगा, अगर आप नहीं समझ में आया, तो आप next video पर ध्यान दीजिए, उसके बाद आप मैं फिर बता दूँ इसको, तो students, next topic है हमारे पास, अब ये most important topic है, ये exam में compulsory एक question इस पर आना ही है, किसी भी हाद में, ठीक है students, तो अब हम सीखेंगे, relationship between zeros and coefficient of a polynomial, कि relationship ही बताएंगे हम, कि polynomial के coefficient और उसके zeros के बीच में, बना basically हम relation बताएंगे, polynomial के zeros, जो हम found, find out करेंगे, ठीक है, अलग method से, जो method यूज करेंगे, उसके zeros निकलेंगे वो, और उसके coefficient बीच में, हम relation को करेंगे, relationship को करेंगे, represent करेंगे, तो आप याद रखिए, जब भी ये कभी आप से पूछा जाए, कि find the relationship between zeros and coefficient of a polynomial, तो आप हमेंशा students, दो चीज निकालेंगे, आँख बंद करके, आप वो दो चीज निकाल दीजिए, बस, आपको आगे कुछ नहीं समझना, बस आप याद रखिए, relationship between zeros and coefficients, जब भी आप से पूछेगा, तो आपको दो चीज निकालना है, और ज़्यादा कुछ नहीं, पहली चीज है, the sum of the zeros, आपको पहली चीज निकालनी है, the sum of the zeros, और उससे पहले आपको उस polynomial के zeros निकालने है, अलफा बीटा गी वैल्यूस, आपको मैंने बताया तभी पिछली वीडियो के अंदर, अब कुछ दो पहले मैंने बताया, कि अलफा और बीटा गी वैल्यूस क्या होंगे, हमारे zeros होंगे, उन zeros को निकालके, आप क्या निकालेगे, sum of the zeros, और इसका फॉर्मुला होता है, अलफा प्लस में बीटा, इकुल टू में, माइनस का बी बाई, बेसिकली यह माइनस का बी बाई जो है, यह हमारा चेक करने के लिए होता है, स्टुनेंट्स कि हम सही हैं गलत हैं, हमने सही निकाला है या गलत निकाला है, लेगिन अलफा प्लस में बीटा आपको, आपको फाइंड आउट करना पड़ेगे, और आप यह फॉर्मुला होगा हमारा सी बाई एक, यह बेसिकली हमारा मैंने बताया तबी चेक करने के लिए होता है, स्टुनेंट्स, आपको अलफा और बीटा की का करनी है, इंट्टू करनी है, वो हमारा निकल जागा, प्रोडर अफ दरूट्स, और विद्धी हल्प जर्नल फॉर्म की हल्प से हम उसको चेक भी कर लेंगे, स्टुनेंट्स जैसे गी है, अब आगे इसी टॉपिक को डिस्कस करते हैं, इकसरसाई जमबर 2.2, और कोश्टन में फर्स्ट कोश्टन है, हमारे पास एक पॉल्नोमेल है, और कोडिटिक पॉल्नोमेल, x2-2x-8, x2-2x-8, या हमारे पास एक कोडिटिक पॉल्नोमेल है, हम क्या करेंगे विसके zeros को find करेंगे हम इसको factorize method से solve करेंगे students जो कि आप 6,7,8 में पढ़ चुके हैं ठीक है students जिन्हों नहीं पढ़ा वो ध्यान देंगे ठीक है students यह हमारे पास x square coefficient 1 है तो हम last वाले ते into करेंगे तो 1 into में 8 equal to में 8 8 बंजा 8 it means 8 time 8 होगा मतलब इसका मतलब 8 बंजा 8 तो multiply करने पर 8 आ रहा है फिर हम बीच वाले number को ऐसा तोड़ेंगे ऐसा breakdown करेंगे two numbers में कि multiply करने पर 8 आए plus minus करने पर यह number आए minus का 2x तो students आप मुझे एक बार बताइए कि 8 जो है वो किस-किस के table में आता है two fours are eight, two fours are eight, two fours are eight, two fours are eight मतलब two के table में आएका four time में eight तो इक में ज्यान देगे students two fours are eight, आ रहा है eight multiply करने पर और two four में से two के कितना बचा हमार पर students two, तो basically match कर रहा है two चाहिए हमें और multiply करने को उस number को चाहिए हमे eight, तो दो मैच कर रहा है, it means हम क्या करेंगे अब हमें लेकिन number माइनस में चाहिए, तो इसलिए हम क्या करेंगे, ठीक है x square plus में two x, हम two x को plus लेंगे, और minus का four x, minus का eight इसलिए आप ध्यान देंगे, two fours are eight, multiply करने पर eight आ रहा है, और यह plus का two x है, यह minus का four x है, plus minus, minus, तो minus का two x आ जाएगा, उसी form में ही, तो हमारे पास हमने breakdown कर दिया है, ठीके students, अब आप देखेंगे, दो जोडे बन चुके है, पेर बन चुका है, यह इसका पेर है, और यह x common आ रहा है students, ठीके students, इसमें x common आ रहा है, तो हमने x common निकाल दिया, x plus में two x, और इसमें आप student देखेंगे, एक बाद ध्यान देने वाली students, आप ध्यान रखें हमेशा, जब भी कभी बाहर minus होगा, second pair में, अंदर का sign हमेशा बदलेगा, जब आप common कुछ निकालेंगे, त चुकि हम जब four common निकालेंगे, उसके साथ साथ minus भी common निकल रहा है, जिसका रहा अंदर का sign होगा मारा, minus की जगह पर plus होगा, और हम दोनों में, इन दोनों में से हम निकाल रहा, four को common निकाल लिया, ठीके students, अब हम pair बनाएंगे, x की pair कितने minus के four के साथ, और x plus में two, और आ x minus four पहला pair, और x plus में two पहला pair, उसके बाद हम इसके zeros निकाल लेंगे, इसको हम equal to के बराबर लेंगे, equal to zero, ठीके students, और यह minus का बदर जागे plus का तो x के value four आगी, और यह plus का बदर जागे minus का तो x के value minus के two आगी, जैसे कि मैंने बताया था, दो zeros निकलेंगे, तो students, दो zero नि ठीकेंगे, students, तो friends, अभी हमने जैसे की जाना, कि Quadric, पॉल्वर मिल के हमने solutions को find out करा, एक x की value निकली four, दूसरी value निकली हमारे का minus का two, first value को हमने alpha माना, second value को हमने beta माना, ठीके friends, उसके बाद मैंने आपको बताया था, कि relationship between zeros and coefficients find out करने के लिए दिया रहेगा, ठीके, questions के फाइंडर बोलेगा, कि find the zeros and find the relationship between zeros and coefficients, तो हमें दो चीज़ निकलनी होगी, sum of the zeros and product of the zeros, इसी परकार जागे मैंने questions solve करा, अब इसके बाद हम relationship between zeros and coefficients के बीच में, ठीके, relationship को represent करेंगे, ठीके friends, तो हमें दो चीज़ निकलनी है, ठीके, sum of the roots and product of the roots, ठीके, या कह सकते है, sum of the zeros तो friends ध्यान देंगे, first value जो है हमारे पास, x की वो है 4, it means alpha हमारे पास 4, second value x की हमारे पास है minus 2, it means हमारे पास beta की value हो गई minus का 2, friends, ठीक है, तो first चीज हम निकालेंगे, ठीक है, sum of the zeros, जैसे कि मैंने बताया था कि relationship between zeros and coefficient निकाल लेगे, जब भी कहेंगे तो आपको दो चीज नि beta होता है, और इसका formula होता है minus का by a, इस भी बात हम बात में करेंगे, ठीक है, and में, और उसके बात friends, ठीक है, अब alpha की value हमारे पास 4 है, फिर plus, sin plus, उसके बात beta की value minus का 2 है, तो bracket में minus का 2, plus minus, minus friends, ठीक है, 4 में स 2 गया, 2 बचा, ठीक है friends, तो हमारे पास some of the zeros जो है, उसकी value 2 आ by a friends, ठीक है, और अब देखो, alpha की value friends कितनी है, 4, तो 4 into में, beta की value कितनी है friends, ठीक है, minus का 2, 4 to the 8, तो minus का a, तो product of the zeros हमारे क्या निकल चुका friends, minus का a, और friends, आप जान देंगे, अब हमारा जो formula है, ठीक है, minus का b by a friends, ठीक है, तो अब इससे check करेंगे हम, ठीक है, alpha plus and beta किसके ब x plus में c, तो friends, जहान देंगे, ठीक है, minus का sign, ऐसी लगाएंगे, friends, b की value हमारे पास कितनी है, हम यहां से b, a, b की value find कर देंगे friends, तो हमारे पास a की value, x square एक साथ कुछ नहीं है, तो a की value हमारे पास कितनी, एक आ चुकी है, और b, x के साथ b है, और यहां पे x के साथ 2 है, तो b की value हमारे पास कितनी होगी, minus का 2 friends, और c की value हमारे पास कितनी होगी, minus का a friends, ठीक है, आप है, हमारे पास a x square, ठीक है, a x square, तो b x plus में से हमारे पास general form है, और हमारे पास x square minus के 2x minus का 8, हमारे पास यह quadratic quadratic polynomial था, हमने comparison करा, a की value find out होची कि हमारे पास 1, b की value हमारे पास कैसे न हमारे पास minus का, तो minus, और उसके और B की वेली friends, अभी हमने कितनी काली minus का, 2, तो minus का, 2 friends रखेंगे, और हमारे पर bracket, और उसके बाद हमारे पास friends, upon में A, A कितना friends? 1, ठीक है friends, तो यहां पर ध्यान देंगे, ठीक है, minus minus, minus की minus में 2, तो क्या हो जाए, friends को plus हो जाता है, correct है, इसी तरीके तो friends, हमारे पास, ठीक है, alpha into में beta जो value होती हो बराबर होती है, c by a के, तो friends, check करेंगे, c by a से, तो friends, ध्यान देंगे, ठीक है, c की value जो हमारे पास, वो कितनी है, minus का, ठीक है, 8 friends, ठीक है, a की value हमारे पास, 1 है friends, ठीक है, तो minus का 8 आया, और हमारे पास, c by a से minus का 8 आया, तो यह friends, checking ठी, students, next topic है हमारे पास, अब हम divide करना सीखेंगे, एक pole limit को दूसरे pole level से, जैसे कि जान जाएंगे, हम exercise 2.3 में, हमारे पास question है first, कि हमें क्या है, दो problem में दिये हुए है, एक problem मेरे पास यह है PX, और दूसरा problem हमारे पास है GX, basically हम क्या करेंगे, इस problem PX से PX को हम किस से divide करेंगे, students, GX से, ठीक है, तो आगे हम कैसे divide करेंगे, वह हम सीखते हैं, ठीक है students, ज्यान देंगे सभी, हम इक line draw करेंगे, ठीक है, बचपन में आप जहसे की divide करते हैं, हम PX है, उसको क्या करेंगे, बीच में लिखेंगे, 2X की power 4, minus का 3X की Q, minus का 3X square, ठीक है students, उसके बाद plus में 6X minus का 2, और GX को लिखेंगे हम students, बहार, ठीक है, X square minus का 2, अब students क्या करेंगे हम, ठीक है, slowly और one by one तरीके से हम सीखेंगे, कि हम पहले क्या करेंगे, पहले इस first को हम क्या करेंगे, इस से divide करेंगे students, तो जैसे कि आप देख सकते हो, 2X square आगे कटने के बाद students, ठीक है, तो जो आता है कटने के बाद हम उसे क्या करते है students, दिख लेते हैं, ठीक है, तो 4 में से 2 गया, तो value हमार रपास कितने आगे, 2X की square, ठीक है students, तो cut करने के बाद जो value आई हमने इसको लिख लिया, अब हम क्या करेंगे, इसमें multiply करेंगे, ठीक है students, दिख लिख यहां रिक्साना है, ठीक है students, लिखें लिख है, ठीक है, 270 है, 2X2, ठीक है, 2X4, ठीक है 2, 2, 2X4 , पेर नहीं बना तो यह हमार पास students नीचे उतर जाएगा ठीक है minus का x की cube और यह हमार पास plus का यह minus का है minus का 3x square यह plus का 4x square और plus minus minus students तो 4x square में 3x square तो कितना बचेंगा हमार पास 1x square student बचेगा plus का sign इसलिए क्योंकि 4x square हमारा plus का था sign change करने के बाद जो sign change करा हमने उसको मानते हैं पहले वाले sign को हम नहीं मानते ठीक है students उसके बाद हमार पास यह उतर जाएगा 6x और उसका minus का 2 students फिर वही हम करेंगे ठीक है circle चलाएंगे ठीक है कि हमने इसको क्या करा इससे divide करा तो हम चाह करेंगे students 3 के 3x की cube को हम divide करेंगे ठीक है x square से हम basically इस value को इससे divide करेंगे और यह हमार पर minus में तो हम यह minus लिखेंगे और यह power 3 है यह power 2 है power नीचे से उपर जाती है तो minus मोह जाती है तो हमार पर value एगी minus का 3 x की power 1 तो जो आता है कटने के बाद हम उसे यह लिख लेते है students 3 के 3 x की power minus का sorry 3 minus का 3 x की power 1 अब हम इसमें इसकी into करेंगे तो students देखें power 1 power 2 mental band power क्या होती है students add होती है तो 3 minus के 3 x की power 1 into में हम क्या करेंगे into करेंगे x square के तो power 1 and power 2 तो कितना और रहेगा minus का 3 x की cube students हम लिखेंगे क्या आगे लिखेंगे minus का 3 x की cube ठीक है students और उसके बाद हम इसमें into करेंगे तो यह minus तो क्या होगा student plus हो गया और उसके बाद क्या आगा 2 2 जा 3 2 जा 6 students ठीक है तो यहाँ पर बढ़ा गामार पास 6 students ठीक है यह plus का यह भी value cancel हो गई कि यह minus का 6 एक्सा यह plus का 6 एक्सा तो cancel हो गया कि बाद बाले sign को मानते हैं अब हमार पास value जो है गई वह x square और minus का 2 रहेंगे students ठीक है अब हम क्या करेंगे इस value को इस से minus के 2 में करेंगे तो minus के 2 ही जाए students और यह sign change plus का है तो minus minus का है तो plus यह cancel हो गया plus का था minus का था plus का है minus का यह भी cancel और students value हो गई हमारे पास ठीक है zero और students जान देंगे हमारे पास जो question था ठीक है divide the polynomial px by the polynomial gx कि polynomial px को divide करना है gx से and find the this okay qx के तो qx की वडली हमारे पास आचुकी है 2x square minus 3x plus 1 और हमारे पर जो and में आता है उसे students क्या कहते हैं हम उसे remainder कहेंगे जिसे हम क्या के लिखते हैं short में लिखते हैं rx तो हमारे पर rx की value कितनी आचुकी students ठीके 0 तो rx की value मारे पर कितनी आचुकी students 0